Hey everyone, this is Jagdeep Brar and I welcome you all to learn with Jagdeep. So friends, स्वागत है आप सभी का मेरी इस वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं class 10 science chapter 9 which is heredity and evolution का पूरे चैप्टर का कंप्लीट रिवीजन। आपके सीबीएसई 2022-23 के सेशन से जो है एवोल्यूशन का पार्ट है वो पूरी तरह हट चुका है, यानी आपको पढ़ना ही नहीं है, आपको सिर्फ हेरिडिटी ही पढ़ना है। सो आज की इस वीडियो में हम करेंगे उस पूरे चैप्टर का रिवीजन जो कि आपका पार्ट सिलेबस में आ रहा है, जो कि सिलेबस में जो है आपका एग्जाम में आ रहा है जितना पार्ट इस चैप्टर से। So let's start without and wasting time. So this video is going to be very helpful for you, so watch the video till its end. So let's start. तो सबसे पहले बात करते हैं हेरिडिटी क्या होती है। हेरिडिटी क्या होती है कि कैरेक्टर्स का ट्रांसमिशन होना उनके पेरेंट्स से लेकर उनकी ऑफस्प्रिंग तक, यानी कि उनके पेरेंट्स से लेकर उनके बच्चों के तक, ठीक है। तो हेरिडिटी क्या होती है, कैरेक्टर्स का ट्रांसमिशन होना फ्रॉम वन पैर, उनके पेरेंट्स से लेकर उनके बच्चों के तक। फॉर एग्जाम्पल आपने देखा कि एक फादर की आइज़ ब्लू ब्राउन कलर की है और एक मदर की आइज़ ब्लैक कलर की, तो उनका बच्चा जो हुआ उसकी आंखें क्या हुई, ब्लैक कलर की हुई। तो उसे जो है आइज़ का जो है आइज़ का जो भी उसे जीन है वो किससे मिला, उसकी मम्मी से मिला। तो ये होता है। तो हेरिडिटी का क्या होता है कि हेरिडिटी क्या होती है, कैरेक्टर्स का ट्रांसमिशन, ट्रांसमिशन होना, एक the transmission of characters from the parents to their offspring, parents से लेकर उनके ऑफस्प्रिंग तक कैरेक्टर्स का ट्रांसमिर ट्रांसमिशन जो होना वो होती है हेरिडिटी। तो हेरिडिटी क्या कहेंगे, कैरेक्टर्स का ट्रांसमिशन होना from parents to their offspring, उनके बच्चों तक, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपने देखा कई कहते हैं कि मुझे ये मैं बहुत बोलता हूँ, ये मम्मी भी बहुत मिलती है, तो इसे बोलने वाला जीन कहाँ से मिला, उसकी मम्मी से मिला। तो ये होते हैं सेम कैरेक्टर्स का ट्रांसफर होना। नेक्स्ट है accumulation during variation during reproduction. तो जब रिप्रोडक्शन होता है तो उसमें क्या होता है, बहुत सारे एरर्स आते हैं, तो उन एरर्स को, ठीक है, reproduction give rise to offspring which have an variation in sexual reproduction and not so much in asexual reproduction. तो रिप्रोडक्शन हम देखते हैं, रिप्रोडक्शन से जो है नए बच्चों का जन्म होता है, ऑफस्प्रिंग का जन्म होता है। कि क्या होता है, रिप्रोडक्शन के दौरान काफ़ी एरर्स आते हैं और काफ़ी वेरिएशंस आते हैं इन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और not in asexual reproduction, ठीक है। तो बहुत सारे वेरिएशंस आते हैं और जो ये वेरिएशंस होते हैं ये slowly slowly generation to generation चलते रहते हैं, यानी कि तो वो एरर्स जो हैं धीरे धीरे आते रहते हैं और अपने जनरेशन टू जनरेशन जो है चलते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल फॉर ये देखो, ये आप देख रहे हैं एक बंदा, इसका इसका सर देखिए, इसका ये लाल है, उसका ये ग्रीन है। देखिए फिर इसकी जब नेक्स्ट जनरेशन आई तो देखो इसका ये हाथ एक साइड का नीला होगा और इसका एक ये होगा। और अब जो इसकी देखो इसमें पैर तो दोनों इक्वल है, इसकी बॉडी सारी खर वो हो गई और इसने एक सेम बच्चों को जन्म दिया। तो यानी कि क्या हो रहा है, ये एरर्स धीरे धीरे चलेंगे। अब ये नेक्स्ट जनरेशन जब आएगी तो नेक्स्ट जनरेशन में क्या होगा कि दोनों के हाथ ही होंगे, ठीक है। तो ये जो एरर्स होते हैं ये क्या करते रहते हैं, slowly to slowly generation to generation चलते रहते हैं और इनमें वेरिएशंस एरर्स आते रहते हैं और धीरे धीरे एक समय आ जाता है कि जब रिप्रोडक्शन सारा ही ख़राब हो जाता है, ठीक है। तो यानी कि एरर्स आते ही रहते हैं। कभी का किसी का सर, फॉर एग्जांपल आपने देखा हो किसी का हाथ बिंगा, किसी का हाथ का जन, ठीक है, हाथ छोटे होते हैं तो उनके बच्चों के हाथ भी छोटे ही होते हैं, उसी प्रकार, Then है इनहेरिटेड ट्रेट्स। इनहेरिटेड ट्रेट्स क्या होती है? The traits, the characteristic that are inherited from the parents are termed as inherited. वो कैरेक्टरिस्टिक जो हमें अपने पेरेंट्स से मिली हैं वो क्या हैं? इनहेरिटेड ट्रेट्स हैं, यानी कि वो ट्रेट्स जो हमें अपने पेरेंट्स से मिलती हैं होती हैं इनहेरिटेड ट्रेट्स। फॉर एग्जांपल ये देखो, एक बच्चा है, ठीक है, ये एक बच्चा है। देखो बच्चे के इस फादर की आइज़ देखो ग्रीन कलर की हैं, थोड़ी सी है ना ग्रीन सी हैं, और इसकी जब बच्चे की आइज़ है वो ग्रीन है और इसकी मम्मी की ब्लैक का है। तो इसको मतलब फादर आइज़ का जीन कहाँ से मिला? इसके पिता से मिला। और इसके ईयर्स का जीन भी इसे पिता से मिला, और इसके बालों का जीन जो है इसे अपनी मम्मी से मिला, और हाइट का जीन भी जो है इसे अपनी मम्मी से मिला। तो इनकी ये क्या हुआ? इनहेरिटेड ट्रेट्स है। जैसे कि ह्यूमन का like eye colour, skin colour in humans. If the parents are the brown and black eyes, अगर पेरेंट्स का के ब्राउन पेरेंट्स मतलब फादर की ब्राउन आइज़ और मम्मी की मदर की ब्लैक आइज़ हैं, तो जो उनका ऑफस्प्रिंग होगा उसकी या तो ब्लैक ब्राउन कलर की आइज़ होंगी जहाँ होंगी ब्लैक कलर की, या फिर जो उनका जो बच्चा होने वाला है उनकी क्या होंगी, वो दोनों का कॉम्बिनेशन होगा, ब्राउन और ब्लैक सा मिक्स होके ना एक नया कलर आएगा आई का, तो वो होगा। तो ये मिक्सअप होता है। तो इनहेरिटेड ट्रेट्स ये होती हैं। अब हम पढ़ते हैं rule of inheritance of traits, Mendel contribution. अब मेंडल के तीन लॉज आपको इसमें पढ़ने हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये रूल है हमारे लिए। तो मेंडल जो थे, जब इन्होंने ये पहले खोज की जेनेटिक की, जीन्स की, तब तो इन्हें कुछ प्रकार का, तब तो इनकी मतलब इन्होंने खोज की उसको पहचाना नहीं किया, लेकिन जब इनकी डेथ होगी इसके बाद इन्होंने उसे नोबेल प्राइज़ दिया गया, उसके लिए नोबेल प्राइज़ मिला। तो जो रूल्स था इनहेरिटेंस का, rules of inheritance of such trait in human beings are related to fact both father and mother contribute particular each amounts of genetic material to child. तो हम देखते हैं कि जो भी हमारे ब-, जो भी पेरेंट्स होते हैं उनका जो बच्चा होता है तो देखो वो कैसे बनता है, तो यानी कि उसमें जो जीन्स होते हैं उनको वो क्या होते हैं, मिक्सचर होते हैं, यानी कि वो कंट्रीब्यूट, मदर भी उतना अपने जीन्स देती है और फादर भी अपने जीन देता है, दोनों के जीन्स का कंट्रीब्यूशन होकर जो है उनके बच्चों को जीन्स मिलते हैं। This means that each trait can be influenced by both parent and material DNA. तो पेरेंट्स के डीएनए से जो है ईच जनरेशन जो है इन्फ्लुएंस होती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि, क्योंकि आधे जीन्स उसे मम्मी से मिलते हैं और आधे जीन्स उसके पिता से मिलते हैं। Gregor Johann Mendel was offered to father of genetics, इन्हें फादर ऑफ जेनेटिक्स कहा जाता है। Who was pioneer who used science and mathematical knowledge to frame this law of inheritance. इन्होंने ये एक प्योनियर थे, उन्होंने ये साइंस और मैथमेटिक्स की लगाकर इन्होंने ये लॉज दिए। He did so using pea plant. अब इन्होंने कैसे जेनेटिक्स की खोज की? इन्होंने पी प्लांट्स की हेल्प से, पिसम सत्वम फॉर इस एक्सपेरिमेंट इन्होंने करने के लिए। तो मेंडल ने कैसे पी प्लांट लिए? तो पहला जो अच्छे से उग सके, शॉर्ट लाइफ स्पैन हो, और इसके साथ अलग-अलग कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स लिए। तो देखो क्या लिया उन्होंने, मेंडल जी ने, आज मेंडल जी ने क्या लिया, इन्होंने एक सीड शेप ली जो कि राउंड कलर की थी और एक रिंकल, एक सीड कलर जो येलो था ग्रीन था, सीड कोट कलर कलर और वाइट लिया, पोड शेप इन्फ्लेटेड ली और थोड़ी कंट्रेस्टेड, पोड कलर ग्रीन लिया और येलो लिया, फ्लावर की पोजीशन एक्शियल ली और टर्मिनल ली, स्टेम की लेंथ लॉन्ग ली और शॉर्ट ली। अब डोमिनेंट ट्रेट क्या होती है? वो ट्रेट जो कि खुद को, अ, एक्सप्रेस कर ले इस जनरेशन में, यानी कि वो ट्रेट जो कि आपको खुद ब खुद इस ट्रेट उस, अ, मतलब खुद ब खुद इस ट्रेट में क्या हो जाए, एक्सप्रेस हो जाए। रिसेसिव ट्रेट, जो ट्रेट, जो करेक्टर जो है इस ट्रेट में, इस जो करेक्टर्स इस जनरेशन में जो है एक्सप्रेस नहीं हो सकते, बट वो इस प्रेजेंट जन, प्रेजेंट जनरेशन में वो रिसेसिव ट्रेट है। वो ट्रेट्स जो कि खुद को खुद बाय खुद एक्सप्रेस ना कर पाए, ठीक है, बट वो प्रेजेंट जनरेशन में वो एक रिसेसिव ट्रेट है, यानी कि जो, यानी कि वो ट्रेट जो कि खुद बाय खुद को क्या ना कर पाए, एक्सप्रेस ना कर पाए, ठीक है, वो होते रिसेसिव और डोमिनेंट जो कि वो कैरेक्टर जो कि खुद बाय खुद को एक्सप्रेस कर ले। कुछ इंपॉर्टेंट टर्म, जीन, जीन क्या होती है, unit of heredity which transfer character from parent to offspring. Gene जो कि एक यूनिट होती है Heredity की, जो कि ट्रांसफर होती है, जो कि करेक्टर्स का ट्रांसमिशन करती है from parents to their offspring. Allele, different form of given gene, different form of given gene. हमें पता है हमारे बॉडी में जैसे कि एक मतलब पेयर होता है जीन्स का एक बड़ा, ठीक है, तो एक फॉर एग्जांपल उस वो होता है अलील, ठीक है, टी एक अलील है टी और एक टी, ठीक है, एक जीन में मतलब क्या होता है कॉम्बिनेशन होता है, जैसे कि टॉलनेस का, तो फादर टॉल है और मदर शॉर्ट है, तो उनमें एक इसके बच्चे में एक जीन जाएगा टी टी का, तो वो चला है अलील जो, जो कि एक अलील रिस्पॉन्सिबल है टॉलनेस के लिए और एक अलील है जो कि ड्वार्फनेस के लिए। तो ये जीन जो है फॉर एग्जांपल ये इसके पिता से गया और इसकी मदर से गया, तो ये होता है। Phenotype, it refers to observable physical appearance of given organism. ये उस फिजिकल, फिजिकल, फिजिकल अपीयरेंस के ऊपर बेस करता है जो कि एक ऑर्गेनिज्म का है, जिसके tall plant, dwarf plant, round seed. Genotype, ये it refers to genetic code responsible for any phenotype. ये जेनेटिक कोड के लिए रेफर किया जाता है जो कि किसी भी फिनोटाइप के लिए क्या है, रिस्पॉन्सिबल है। नेक्स्ट है होमोजाइगस और हेटेरोजाइगस। तो होमोजाइगस एक कंडीशन जिसमें बहुत दोनों प्रकार के जीन्स जो है वो सेम प्रेजेंट हो, यानी कि एक पेयर हो जीन्स का, एक condition both the genes of same type are present, मतलब जिसमें जो जीन्स है वो दोनों एक टाइप के हो। For example an organism both the genes for tallness and is express as T T and gene for dwarfness written as T T T. तो इनकी एक ऑर्गेनिज्म है जिसका फादर भी टॉल है और मदर का भी, मदर भी टॉल है, तो जो उन्हें जीन मिलेगा उसके पिता मम्मी से वगैरह के, वो क्या मिलेगा उन्हें टी टी मिलेगा, यानी कि तो टॉल ही जाएगा वो बच्चा। और फादर भी शॉर्ट स्मॉल है और मम्मी भी छोटी हाइट में, तो जो उनका बच्चा होगा उसे कैसे, वो ठीक ही हाइट का होगा, ज़्यादा लंबा नहीं जाएगा। नेक्स्ट है हेटेरोजाइगस, जिसमें जो, जो दोनों condition which both the genes of different type, एक कंडीशन जिसमें दोनों जीन्स जो है वो डिफरेंट टाइप्स के हों। फॉर एग्जांपल एक ऑर्गेनिज्म है जिस फादर टॉल है और मदर शॉर्ट है, तो उनका जो बच्चे को जीन जाएगा वो टी टी का जाएगा, बट बिग टी और एक स्मॉल टी, यानी कि बच्चा टॉल भी जा सकता है और शॉर्ट भी जा सकता है, ठीक है। इसका मीन जो एक जीन है टॉलनेस के लिए और एक ड्वार्फनेस के लिए, और जिसमें से सिर्फ टॉल कैरेक्टर ही एक्सप्रेस होगा, ज़्यादातर चांसेस रहते हैं। मेंडल एक एक्सपेरिमेंट, तो एक मेंडल ने मोनोहाइब्रिड क्रॉस दी। The cross between two plant pea plant with pair of contrasting characters called monohybrid. तो ये क्रॉस थी दो पी प्लांट्स के बीच में एक पेयर था, बट उसके जो कैरेक्टर्स थे वो क्या थे, अलग अलग थे। फॉर एग्जांपल प्लांट तो पी था, मतलब पेयर तो है पी, उनके सीड का कलर उन्होंने लिया एक तो येलो और एक लिया ग्रीन, तो मतलब उनके कैरेक्टर्स अलग थे और उनका पेयर एक था। ही टुक ए प्योर टॉल, उन्होंने एक बड़ा प्योर टॉल जीनोटाइप लिया टी टी, और एक प्योर ड्वार्फ लिया जो कि प्योर बोना होता है T T. Pea plant and cross pollinate them to obtain first generation और फर्स्ट फाइनल फिलहाल जनरेशन। तो उन्होंने उन्हें क्रॉस करवाया ताकि वो फर्स्ट एफ वन जनरेशन को ऑब्टेन कर सके। तो इन दिस फिगरेशन उन्होंने अब देखो अब देखो उन्होंने क्या लिया, एक बड़ा टी प्लांट लिया और एक छोटा लिया, तो उन्होंने क्रॉस करवाया और उन्हें ये जनरेशन मिली कि देखो टी टी का तुम इसके साथ करवाओगे तो कितने बार भी करवा लो टी टी, ठीक है, इस टी का फिर करवाओगे टी टी, तो यानी कि इन्हें एक ही जाएगा, तो यानी कि जो बच्चा होगा वो शॉर्ट टॉल भी हो सकता है और, अ, मतलब छोटा भी हो रह सकता है। नेक्स्ट है Mendel took the plants of F one generation, तो उन्होंने मेंडल ने एफ वन जनरेशन के प्लांट्स लिए और फिर से उसे सेल्फ, फिर से उसे क्रॉस करवाया, खुद, खुद से ही सेल्फ पॉलिनेटेड करवाए ताकि वो एफ जनरेशन को ले सके। बट इस बार सारे प्लांट टॉल नहीं थे, जबकि पहले बार सभी उन्हें टॉल प्लांट मिले, टी टी मिले। तो इसमें हम देखते हैं एक होता है टी टी, तो इसमें हम देखते हैं कि कौन सा एक्सप्रेस होता है, टॉल प्लांट वाला करेक्टर ही एक्सप्रेस होता है, ठीक है। कंक्लूजन देखो, तो ये देखो दूसरी बार जब इन्होंने करवाया तो इस बार एक शॉर्ट प्लांट आया, तो यानी कि इस टाइप जो फिनो टाइप रेशन है थ्री रेशो वन होगा कि यानी कि तीन टॉल होंगे और एक छोटा होगा, जबकि जीनो टाइप रेशन रहेगा वन टू रेशो वन, यानी कि या तो दोनों टॉल, या तो पूरा ही टॉल जाएगा या एक टॉल और शॉर्ट, एक टॉल और शॉर्ट, एक बिल्कुल शॉर्ट। तो ये रहा one ratio two ratio one. Next है di hybrid cross. Di hybrid cross जो क्रॉस बिटवीन करवाई गई दो पेयर से, अब cross between two plants having pair of two contrasting characters called dihybrid di hybrid cross. तो हमने देखा उसमें एक पेयर था बट उनके कैरेक्टर्स डिफरेंट थे। अब इसमें दो पेयर्स लिए गए और दोनों, दोनों पेयर्स के ही कैरेक्टर्स जो होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट थे। तो उन्होंने क्या किया, ब्रीड पी प्लांट लिया, एक तो ये राउंड येलो सीड ली और एक जो है रिंकल्ड और ग्रीन सीड्स ली, यानी कि उन्होंने सीड के, के अलग अलग प्रकार के लिए एक राउंड येलो सीड ली और एक रिंकल्ड और ग्रीन सीड ली। तो इस एफ वन जनरेशन में ही obtain all round and yellow seeds, तो उन्होंने सारी येलो और राउंड सीड्स को ऑब्टेन किया। इसका मतलब round and yellow traits of seed are dominant, तो राउंड और येलो जो ट्रेट्स है वो क्या है, डोमिनेंट है, जबकि रिंकल्ड और ग्रीन क्या है, रिसेसिव है, ठीक है। तो ये देखो, देखो तो उन्होंने देखो एफ वन जनरेशन ली, ये पैरन लिया, ये लिया, ठीक है, दो एक, एक तो वो लिया और एक ये लिया, तो इन्होंने करवाया क्रॉस तो उन्हें राउंड और येलो मिली, तो इसका मतलब ये क्या है, डोमिनेंट है, ठीक है। But he self pollinate the F one generation to obtain F one generation, F two generation he obtain four type of seed. तो अब उन्होंने फिर एफ वन जनरेशन को एफ टू जन ऑब्टेन करने के लिए, एफ टू जनरेशन को ऑब्टेन करने के लिए सेल्फ पॉलिनेट करवाया, तो उन्हें round yellow, round green, wrinkled yellow, wrinkled green मिली। ये रहा, ये आपको, ठीक है, ये सेकंड फिर F one F two generation है, तो इन्होंने क्रॉस करवाया तो इन्हें सब ये मिला। अब कंक्लूजन क्या कह सकते हैं, कंक्लूजन कह सकते हैं कि डाई हाइब्रिड क्रॉस क्या होती है, टू पेयर्स होते हैं जिसमें अलग अलग कैरेक्टर्स होते हैं। तो उन्होंने एक प्लांट लिया, एक राउंड येलो सीड ली और एक रिंकल्ड और ग्रीन सीड्स ली। तो एफ वन जनरेशन में उन्हें सारे राउंड और येलो सीड्स मिले, इसका मतलब वो क्या है, राउंड और येलो ट्रेट्स जो है वो सीड के डोमिनेंट है, जबकि रिंकल्ड और ग्रीन क्या है, रिसेसिव है। तो बाद में उन्होंने सेल्फ पॉलिनेट करवाए एफ वन जनरेशन को to obtain F two generation लेने के लिए, तो उन्होंने एक तो मिला round yellow, round green, wrinkled yellow, wrinkled green, तो इन्हें ये सब मिले। नेक्स्ट है ये सब मिले। तो अब इसमें राउंड येलो सीड नाइन है, ठीक है, रिंकल्ड और ग्रीन, राउंड और ग्रीन सीड थ्री है, रिंकल्ड और येलो सीड थ्री है, रिंकल्ड एंड ग्रीन सीड्स थ्री वन है, तो फिनोटाइपिक रेशो रह जाएगा nine ratio three ratio three ratio one. अब अभी ट्रेट्स कैसे एक्सप्रेस होती हैं, तो cellular DNA is the information source for making proteins in the cell. तो जो हमारा डीएनए होता है वो क्या बनाता है, सेल में प्रोटीन बनाता है। A section of DNA that provide information for one protein is called the gene gene for that protein. A section होता है डीएनए का जो कि एक पर्टिकुलर जीन के जीन के लिए इन्फॉर्मेशन बताता है कि इसमें एक जीन, एक जो कि एक प्रोटीन के लिए इन्फॉर्मेशन बताता है। एक सेक्शन होता है डीएनए का जो कि एक प्रोटीन के लिए हमें क्या बताता है, इन्फॉर्मेशन देता है, उसे हम जीन फॉर डैट प्रोटीन कहते हैं। प्लांट हाइट भी can be दस amount on particular plant hormone, जितना प्लांट हार्मोन रिलीज होगा उतना ही प्लांट क्या जाएगा, लंबा जाएगा, तो उस पर डिपेंड होती है। The amount of plant hormone made up will be depend on the efficiency of progress for making it. तो जो प्लांट हार्मोन है वो किसके ऊपर डिपेंड करता है कि कितने मतलब कितना मतलब कितनी जल्दी से वो बढ़ रहा है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। तो सेलुलर डीएनए इंफॉर्मेशन सोर्स है जो कि सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन के लिए यूज़ होता है, एंजाइम के लिए। जब वो वर्क एफिशिएंटली करेगा तो मोर हार्मोन प्रोड्यूस होंगे, जब मोर हार्मोन प्रोड्यूस होंगे तो ज़्यादा लंबा जाएगा। तो जीन्स कंट्रोल कैरेक्टरिस्टिक ट्रेट। नेक्स्ट है सेक्स डिटर्मिनेशन। तो डिटर्मिनेशन होता है यानी कि जो फॉर एग्जांपल एक जो है पेरेंट, एक मदर है जो कि प्रेग्नेंट है, उन्होंने एक बच्चा होने वाला है, तो अब, अब हमें जानना है कि वो बच्चा जो है लड़का होएगा या लड़की, तो इसलिए हम सेक्स डिटर्मिनेशन करते हैं। तो अब तो उस ऑफस्प्रिंग का अगर हम ऑफस्प्रिंग के ऑफस्प्रिंग जो भी होने वाला है उसके जेंडर को जानना क्या होता है, सेक्स डिटर्मिनेशन। तो दो होते हैं, एनवायरमेंटल और जेनेटिक। सम एनिमल में जो टेम्परेचर है, temperature at with the fertilisers, तो ठीक है, सम एनिमल में क्या होता है कि जिसमें जो हमारे फर्टिलाइज एग है वो जेंडर मतलब फर्टिलाइज एग जो है उस जेंडर के अंदर होंगे। फॉर एग्जांपल सम एनिमल्स में क्या होता है कि टेम्परेचर होता है ना, एक टेम्परेचर होता है जिसमें जो हमारे फर्टिलाइज एग है ना वो वो क्या डिसाइड करते हैं, जेंडर डिसाइड कर रहे हैं कि कितना ज़्यादा टेम्परेचर है तो ये फीमेल होगा या कम टेम्परेचर है तो मेल होगा। जैसे कि turtle. Genetic in some animals, कुछ animal like human, gender of individual determined by pair of chromosome called sex chromosome. तो ह्यूमन में एक क्रोमोसोम के पेयर से जो है डिसाइड किया जाता है कि जेंडर होगा या लड़की होगा या लड़का। तो देखो, तो सेक्स क्रोमोसोम होते हैं ह्यूमन बीइंग में ट्वेंटी थ्री पेयर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, जिसमें ट्वेंटी टू क्रोमोसोम्स वो क्या होते हैं ऑटोसोम्स। जो हमारा लास्ट पेयर ऑफ क्रोमोसोम होता है वो डिसाइड करता है कि लड़का होगा, जेंडर के डिटर्मिनेशन में लड़का होगा कि लड़की होगी। तो देखो मेल के पास होता है एक्स एक्स, मेल फीमेल के पास हमारे दो क्रोमोसोम होते हैं एक्स एक्स का, और मेल के पास एक एक्स वाई का पेयर होता है। तो फीमेल के पास एक्स एक्स का और मेल के पास एक्स वाई का। तो अब देखो, तो देखो अब जब इन्होंने क्रॉस करवाया तो मेल के पास दो गैमीट्स हैं एक्स और वाई, जबकि मेल के पास फीमेल में फीमेल के पास एक ही है। तो जब इन्होंने क्रॉस कराया तो जाइगोट बना, तो जाइगोट क्या बना एक्स एक्स, और एक जाइगोट बना एक्स वाई। तो देखो इससे क्या कर सकते हैं हम, जो ऑफस्प्रिंग होंगे एक्स एक्स यानी कि फीमेल, तो यानी कि फिफ्टी परसेंट चांसेस है कि लड़का होगा और फिफ्टी परसेंट ही चांसेस हैं कि लड़की ही होगी। तो यानी कि ये क्या है जेंडर, इससे हम पता चल सकता है। तो यानी कि जो जेंडर है इंडिविजुअल का वो किससे डिटरमाइन किया जा सकता है, उसके फादर से, ना कि उसकी मदर से। तो क्यों? क्योंकि अगर फॉर एग्जांपल एक पेरेंट्स है वो मतलब कपल है जो कि सेक्सुअली कांटेक्ट में आ रहा है, तो देखो तो उसमें मतलब फॉर एग्जांपल अगर मेल का रिप्रोडक्शन के दौरान फीमेल का तो एक्स वाई और मेल का तो फीमेल का तो एक्स वाई ही रिलीज़ होगा। अगर मेल का क्रोमोसोम एक्स पहले चला गया तो लड़की होगी, अगर मेल का एक्स वाई जो क्रोमोसोम है वो पहले चला गया तो लड़का होगा। इस प्रकार तो मेल के ऊपर डिपेंड करता है कि क्या होगा, ठीक है। तो इसी प्रकार ये चैप्टर हो जाता है यहीं पर एंड। क्विकली से आपको मैंने इस चैप्टर का रिवीजन दिया। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना। सो बस मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye and stay tuned.